हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 8 हिंदी विषय की वर्कबुक 2023-24 के ocr aadharit aaklan पत्र 1 को सॉल्व करना सीखेंगे। हमने कार्यपत्रक 1 से लेकर 30 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। साथ ही साथ आपकी गणित और अंग्रेजी विषय की वर्कबुक की क्लासेस भी चल रही है, उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, एक का विलोम शब्द है किसका? एक का विलोम शब्द क्या होता है? तो एक का विलोम शब्द होता है अनेक। ठीक है। दूसरा प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्य में से कालवाचक शब्द वाला विकल्प चुने। कालवाचक का मतलब है कि जो हमें समय की जानकारी देता है। किसकी जानकारी देता है? समय की। तो देखो, श्वेता कल गाना गाएगी, तो यहाँ पर जो कल शब्द है, ठीक है, ये हमें समय के बारे में जानकारी दे रहा है, तो ये कौन सा शब्द है? ये आपका कालवाचक शब्द है। तीसरा प्रश्न है, सही विराम चिन्ह वाला वाक्य चुने। इसमें से चारों में से जिसमें सही विराम चिन्ह का उपयोग किया गया है वो आपको वाक्य चुनना है। तो इसमें से जो वाक्य नंबर 2 है, वाह छुट्टियां शुरू हो गई हैं, तो यहाँ पर सही विस्मयादि बोधक जो ये चिन्ह है, ये कौन सा चिन्ह है? विस्मयादि बोधक चिन्ह, इसका सही उपयोग किया गया है। विस्मयादि बोधक चिन्ह, इसका यहाँ पर सही उपयोग किया गया है। ठीक है, तो ये वाक्य सही है। चौथा प्रश्न है, दिए गए वाक्य में से संज्ञा शब्द वाला विकल्प चुने। संज्ञा शब्द जो किसे कहते हैं संज्ञा? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। तो मैं जयपुर का रहने वाला अथवा वाली हूँ, तो यहाँ पर जो जयपुर है वो किसी स्थान का नाम है, तो ये कौन सा शब्द है? ये आपका संज्ञावाचक शब्द है। पांचवा, मैं, तुम, राम, उसका, इनमें से संज्ञा शब्द कौन सा है? तो राम क्या है? राम किसी व्यक्ति का नाम है। आगे प्रश्न संख्या 6, राधा बेसुरा गा रही थी, उसे सुनकर सभी लोग तेजी से भागने लगे। इसमें क्रिया विशेषण शब्द कौन सा है? देखो, क्रिया विशेषण यानी वे शब्द जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं क्रिया विशेषण। तो यहाँ पर देखो, बेसुरा और तेजी, बेसुरा किसकी विशेषता बता रहा है? उसके गाने की, और तेजी लोगों के भागने की विशेषता बता रहा है। तो यहाँ पर बेसुरा और तेजी दोनों ही कौन से शब्द हैं? क्रिया विशेषण शब्द है। सातवां, खाली स्थान के लिए उचित शब्द चुने। मोहन आज कोई तुमसे मिलने आया था, उसने अपना नाम आकाश बताया। तो मोहन आज कोई तुमसे, यहां पर क्या आएगा? तुमसे मिलने आया था और उसने, उसने अपना नाम क्या बताया? आकाश बताया। आगे प्रश्न संख्या 8, रोहन की मां बहुत स्वादिष्ट खाना बनाती है। ठीक है, हम सब अंगुलियां ही चाटते रह जाते हैं। वाक्य में क्रिया शब्द कौन सा है? तो क्रिया शब्द क्या है यहाँ पर? यहाँ पर क्रिया शब्द है।
यहाँ पर देखो, रोशन की माँ बहुत स्वादिष्ट खाना बनाती है, हम सब उंगलियां ही चाटते रह जाते हैं। यहाँ पर क्रिया शब्द कौन सा है? खाने की। ठीक है, आगे प्रश्न संख्या अगला है, दिए गए गद्यांश को ध्यान से पढ़े और प्रश्नों के उत्तर दें। राजस्थान की अरावली पहाड़ियों में स्थित सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल 800 वर्ग किलोमीटर है। इस उद्यान में पशुओं की बहुत सारी प्रजातियां हैं, जैसे तेंदुए, हिरण, सांभर, चीतल, नीलगाय, जंगली सुअर, लंगूर, चार सींग वाले मर्ग, लकड़बग्घे, जंगली बिल्ली आदि। इस उद्यान में वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई और उन्नीस सौ बयासी में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया या राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया। परंतु दुर्भाग्य यह है कि एक राष्ट्रीय उद्यान और प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा होने के बावजूद यहाँ कोई बाघ नहीं है। प्रोजेक्ट टाइगर भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू की गई बाघों को बचाने की क्या है, एक योजना है। इसके माध्यम से उद्यानों के बाघों को बचाने के लिए धन मिलता है। इसके बावजूद राष्ट्रीय उद्यान समिति सरिस्का के बाघों को विलुप्त होने से नहीं बचा सकी। जानवरों के बिना कोई जंगल नहीं होगा। ठीक है, अब देखो नौवां प्रश्न, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कब बना? उन्नीस सौ बयासी में। गद्यांश के आधार पर बताएं कि प्रोजेक्ट टाइगर जो परियोजना थी वो क्यों शुरू की गई थी? तो वो बाघों को बचाने के लिए योजना शुरू की गई थी। तो इस तरह हमने आपके ocr आधारित आकलन पत्र एक के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।